भाइयों और बहनों, आपके सामने चुनाव है और लड़ाई दोराला Telangana और प्रजाला Telangana के बीच में है। एक तरफ आपके चीफ मिनिस्टर, उनका परिवार और दूसरी तरफ Telangana की जनता, माताएं, बहनें, बेरोजगार युवा। दोराला, दोराला सरकार के दो सबसे बड़े चिन्ह हैं जिनको Telangana की जनता बहुत अच्छी तरह जानती है। इसके बारे में आपको हर रोज सुनने को मिलता है। सबसे बड़ा धोखा कलेश्वरम प्रोजेक्ट का धोखा। बीजेपी बीआरएस ने Telangana की जनता से एक लाख करोड़ रुपया लूटा है। ये पैसा आपका है, आपके भविष्य का पैसा है और एक लाख करोड़ रुपए आपके चीफ मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर ने Telangana की गरीब जनता से, किसानों से, मजदूरों से चोरी किया है। और आज वहां जो बराज है, उसके खंबे हैं, वो चूर चूर होके टूट रहे हैं। भाई और बहन, बहनों, सिर्फ कर्ज मिटाने के लिए 2040 तक Telangana का हर परिवार तकरीबन इकतीस हजार पांच सौ रुपए देगा। सिर्फ कर्ज चुकाने के लिए हर परिवार इकतीस हजार पांच सौ रुपए हर साल देगा। Congress Party ने भी इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट्स किए हैं। नागार्जुना सागर, प्रियदर्शनी जुराला, श्रीराम सागर, सिंगूर, आप हमारे सारे के सारे प्रोजेक्ट्स देखिए और फिर इनका देखिए, कलेश्वरम प्रोजेक्ट जाके देखिए। तो ये पहला उदाहरण है दोराला सरकार का। दूसरा उदाहरण मैं आपको देता हूं। हमारी प्रजाला सरकार थी, हमने दलितों को, आदिवासियों को, पिछड़ों को, गरीबों को उनकी जमीन वापस दी और जो हमने जमीन दी वो आपके चीफ मिनिस्टर ने पूरी की पूरी वापस ले ली। कंप्यूटराइजेशन का बहाना था और धरनी पोर्टल चोरी करने का तरीका। Telangana में 20 लाख किसानों को नुकसान हुआ, उनकी जमीन ली गई और फायदा किसको हुआ?
Telangana రాష్ట్ర
एक परिवार को उनके एमएलएज को, उनके मंत्रियों को। स्टेट एम्प्लॉइज को पैसा नहीं मिलता, पीएसयूज खत्म हो रहे हैं और पूरा का पूरा धन, Telangana की जनता का धन केसीआर के परिवार के हाथ में जा रहा है। जमीन का डिपार्टमेंट उनके हाथ में, रेत का डिपार्टमेंट उनके हाथ में, शराब का डिपार्टमेंट उनके हाथ में। भाइयों और बहनों, आपने Telangana का सपना देखा था, प्रजाला सरकार का सपना देखा था, आपको दोराला सरकार नहीं चाहिए थी। जब आप Telangana के लिए लड़े, आपने अपना खून दिया, क्रांतिकारी काम किया, आप प्रजाला Telangana के लिए लड़ रहे थे, दोराला Telangana के लिए नहीं। और आपका जो सपना है उसे Congress Party पूरा करने जा रही है। प्रजाला Telangana का क्या मतलब है? महालक्ष्मी स्कीम, 2500 रुपए हर महीने Telangana की महिलाओं को, 500 रुपए का गैस सिलेंडर। चुनाव के बाद Telangana की महिलाओं को बस में पैसा नहीं देना पड़ेगा। Telangana के कोने-कोने में Telangana की महिलाएं घूम पाएंगी, एक रुपया बस टिकट के लिए नहीं देना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि महिलाएं इस प्रदेश की रीढ़ की हड्डी हैं। अगला बड़ा कदम, रायतू भरोसा, 15,000 रुपए प्रति एकड़ किसानों को और 12,000 रुपए एग्रीकल्चर लेबर को। इंदिरम्मा इंडलू 5 लाख रुपए घर के कंस्ट्रक्शन के लिए उन लोगों के लिए जिनके पास घर नहीं है। गृह ज्योति स्कीम 2000 यूनिट बिजली के मुफ्त में हर महीने, दो सौ, दो सौ। युवा विकासम 5 लाख रुपए स्टूडेंट्स के असिस्टेंस के लिए, उनकी कॉलेज फीस के लिए, उनकी कोचिंग के लिए। और चेउता 4000 रुपए महीने, महीने के पेंशन के लिए। और राजीव आरोग्यश्री 10 लाख रुपए हेल्थ इंश्योरेंस में। भाइयों और बहनों, सबसे जरूरी बात, यहां पे लड़ाई बीआरएस और कांग्रेस के बीच में है। बीआरएस, बीजेपी और एमआईएम एक साथ काम कर रहे हैं। लोकसभा में बीजेपी की पूरी मदद आपके चीफ मिनिस्टर करते हैं। जीएसटी, किसान बिल, पूरा का पूरा समर्थन आपके चीफ मिनिस्टर ने बीजेपी को दिया. विपक्ष के सारे के सारे चीफ मिनिस्टर्स पर CBI, ED, income tax department के केसेस हैं, मगर आपके चीफ मिनिस्टर पर ना कोई सीबीआई का केस, ना ईडी का केस, ना विजिलेंस, ना इनकम टैक्स. ये मिलके काम करते हैं और इनका लक्ष्य है कि Congress Party Telangana में चुनाव ना जीते. दूसरी तरफ एमआईएम खड़ी है, जहां भी ये बीजेपी की मदद कर सकते हैं एकदम जाके मदद करते हैं. राजस्थान में, महाराष्ट्र में, मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, जहां भी बीजेपी इनसे कहती है जाके चुनाव लड़ो, ये एकदम जाके चुनाव लड़ते हैं और बीजेपी की मदद करने वाले कैंडिडेट उतार देते हैं. सबसे जरूरी बात है कि अगर आपने एमआईएम को, बीजेपी को वोट दिया तो आपका वोट जाया होगा और आपके वोट से बीआरएस को मदद होगा अगर आपने बीजेपी या एमआईएम को दिया. बीआरएस से हम यहां लड़ रहे हैं, बीजेपी से हम बाकी देश में लड़ रहे हैं. और पहले हम बीजेपी को यहां हराएंगे और फिर जाके दिल्ली में 2024 में वहां पे बीजेपी को हराएंगे, सरकार से निकालेंगे. Telangana की जनता ने मन बना लिया है, पैसा चीफ मिनिस्टर के साथ, सरकार चीफ मिनिस्टर के साथ, मीडिया चीफ मिनिस्टर के साथ, सच्चाई Telangana के जनता के साथ, Congress Party के साथ. हमारे यहां कार्यकर्ता आए हैं, मैं आपको कहना चाहता हूं, आप बब्बर शेर हो, आपको किसी से नहीं डरना. मैं जानता हूं इन लोगों ने आपको तंग किया, मारा, दबाया, मगर अब आपका समय आने वाला है. और Congress Party का कार्यकर्ता और Telangana की जनता मिलकर एक साथ प्रजाला सरकार बनाने जा रही है. आखिरी बात मैं आपसे कहना चाहता हूं, आज इंदिरा जग-, इंदिरा गांधी जी का शहीद दिवस है. मैंने आपसे कहा कि मेरा रिश्ता राजनीतिक नहीं है, मेरा रिश्ता पारिवारिक है. और जब मेरी दादी को जरूरत थी तब Telangana की जनता ने इंदिरा गांधी जी की मदद की थी और ये मैं कभी नहीं भूलूंगा, पूरी जिंदगी नहीं भूलूंगा. आप Telangana की लड़ाई लड़े और Soniyagandhi जी ने आपके साथ मिलकर Telangana दिया. आपने और हमने मिलकर एक सपना देखा था, Telangana का एक नया सपना। हम चाहते थे कि Telangana का फायदा Telangana की जनता को, गरीब लोगों को, किसानों को, मजदूरों को, पिछड़े लोगों को, दलितों को, आदिवासियों को मिले। ना आपने ना हमने सोचा था कि Telangana बनने के बाद 10 साल के लिए सिर्फ एक परिवार को फायदा पहुंचेगा और Telangana की गरीब जनता का नुकसान होगा। चुनाव के बाद जैसे ही Congress Party की सरकार आएगी, सच्चा Telangana का भविष्य, सच्चा सपना शुरू होगा। हमने यहां जो वायदे किए हैं उनको हम पूरा करेंगे। हमने कर्नाटक में वायदे किए, छत्तीसगढ़ में वायदे किए, राजस्थान में, मध्य प्रदेश में, जहां भी हमारी सरकार आई हमने वायदे किए। और आप जाके देख लीजिए, पूछ लीजिए, कर्नाटक में किसी से भी पूछ लीजिए, हमारे वायदे पहली कैबिनेट मीटिंग में पूरे हो गए। जितना पैसा आपके चीफ मिनिस्टर ने आपसे चोरी किया है, उतना पैसा Congress Party वापस आपके जेब में डालने जा रही है। आप सब दूर दूर से आए, इसके लिए मैं आपका दिल से धन्यवाद करता हूं। नमस्कार, जय हिंद।
हर खबर पर नजर रखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Crime control news Hyderabad.